आप तब तक कुछ नहीं कर पाते हैं जब आप खुद को उनकी नज़रों से देखते हैं जो ये आपके बारे में सोचते हैं, आप कुछ नहीं कर सकते हैं। तो सबसे पहले वो कहते हैं ना कि नज़र बदलिए, विचार बदलिए, अपने आप नज़ारे बदल जाएंगे। तो आप लोग सबसे पहले अपने विचारों को इस चीज़ के लिए मोटिवेट कीजिए कि यदि मैं चाहता हूं कि मुझे कामयाब होना है तो मतलब कामयाब होना है, ना कि मेरे को दूसरों की गई हुई बातों पर विश्वास करना जो कहता है कि तेरे बस की बात नहीं है, तेरी इतनी औकात नहीं है। इसी मोटिवेशन के साथ मैं रितु स्वागत करती हूँ आपका यदुवंशी सक्सेस पॉइंट प्लेटफॉर्म की reasoning की क्लास में, जिसमें हम बात करेंगे बेटा reasoning के उन क्वेश्चनों का जो आपके 2022-23 जो ssc gd का एग्जाम आपके होने वाला है और जिसके अंदर आपका फ्रेंड्स reasoning का कॉन्सेप्ट कितने नंबर का आएगा। जी हाँ दोस्तों, 25 नंबर की reasoning आपकी आने वाली है और reasoning के अंदर हमारा टारगेट रहेगा 25 में से 25 का। कोई भी बच्चा क्लास को मिस ना करे। सुबह 11 बजे, शाम को 9:30 बजे reasoning की क्लास के लिए तैयार रहेंगे। आपका व्हाट्सअप नंबर रहेगा पिचानवे अठारह पंद्रह चौदह चौदह मेरा व्हाट्सअप नंबर है। जिन भी फ्रेंड्स ने अपना नंबर व्हाट्सअप में ऐड नहीं कराया, आप फ्रेंड्स अपना नंबर व्हाट्सअप में ऐड करा लेंगे। इसके साथ ही फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पर याद रखेंगे, सुबह 4:45 पर रहेगी आपकी करंट अफेयर की क्लास, सुबह 9 बजे रहेगी आपकी हिंदी की क्लास, शाम को 7:40 पर रहेगी लूसेंट जीके की क्लास। कोई भी बच्चा क्लास को मिस ना करे। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज के बेहतरीन सेशन को। सभी बच्चे लास्ट तक क्लास के साथ बने रहें, अपनी क्लास को अटेंड करें और साथ में लास्ट में मुझे बताएं कि आज का आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर पहला क्वेश्चन है 81, इसके बाद में 4 36 108 आना चाहिए, 64 9 16 96 आना चाहिए, 16 49 25 क्वेश्चन मार्क। आपको फ्रेंड्स बताना है कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको 81 दिया, 81 गुणा में मैंने बेटा, क्योंकि मुझे 108 दिखाई दे रहा है, यानी कि सीधी सी बात है संख्या बड़ी है, 81 को 4 से गुणाएं करते हैं तभी बेटा आपका यहाँ पर चार अट्ठे बत्तीस सीधा 300 से ऊपर चला जाता है। इसका मतलब क्या हुआ, पहले इन्हें हमें इसको स्क्वायर रूट के अंदर लेना होगा, ठीक है ना। आपका 81 गुणा में आपका बेटा 4 गुणा में कितना हो गया 36, यानी कि इसको मैं क्या लिख सकती हूँ, स्क्वायर रूट से जब बाहर निकालूंगी तो 9 गुणा में आपका कितना हो गया बेटा 4 गुणा में कितना हो गया 36, ठीक है ना। इनको हमने स्क्वायर रूट से बाहर निकाला तो 9 गुणा में 4 गुणा में छत्तीस, यहाँ पर बेटा कितना हो जाएगा 6 हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर 9 चौके छत्तीस, छत्तीस को 6 से गुणा किया तो 108 आ गया। कितना आ गया 108 आ गया। यदि ऐसे भी ना समझ में आए तो इसको हटा दो, आप लोग सीधा यहाँ पर स्क्वायर रूट कर दो किसका 81 का, गुणा में आप लोग बेटा स्क्वायर रूट कर दो किसका 4 का, गुणा में आपने यहाँ पर स्क्वायर रूट कर दिया किसका 36 का, ठीक है ना। 81 किसका स्क्वायर है 9 का स्क्वायर है, यानी कि आपका फ्रेंड्स कितना आ जाएगा 9 आ जाएगा। 4 किसका है 2 का है, इसका 2 लिख दीजिए। 36 किसका है 6 का, यहाँ पर 6 लिख दीजिए। इन सभी की गुणा करते हैं तो आपका बेटा यहाँ पर कितना आ गया, नौ दूनी अठारह, आपका नौ दूनी अठारह, अठारह को छह से गुणा किया तो अठारह छह के कितना हो गया बेटा एक सौ आठ, यानी कि फ्रेंड्स आपका राइट आंसर कितना हो जाएगा, आपका फ्रेंड्स एक सौ आठ राइट आंसर हो गया। सेम उसी प्रकार से नेक्स्ट वन को उतारिए, आपका बेटा चौसठ, इसके बाद में स्क्वायर रूट में आपका कितना हो गया नाइन, स्क्वायर रूट में कितना हो गया सोलह, ठीक है ना, सभी को हमने स्क्वायर रूट में ले लिया। चौसठ कितने का हो गया, आठ का हो गया आपका बेटा, नौ किसका हो गया, तीन का हो गया, गुणा में चार, आपका चार तीन बारह, बारह अठे कितना हो गया छियानवे, बारह अठे कितना हो गया छियानवे हो गया। आगे चलेगा, यहाँ पर फ्रेंड्स स्क्वायर रूट किसका हो गया सोलह का, गुणा में यहाँ पर है उनचास और गुणा में कितना हो गया पच्चीस, सभी को स्क्वायर रूट किया। आपका बेटा सोलह किसका है, चार का, गुणा में सात और गुणा में कितना हो गया पाँच, सभी को हमने लिख लिया, ठीक है। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर चार को सात से गुणा किया अट्ठाईस और अट्ठाईस को जब पाँच से गुणा करते हैं तो अट्ठाईस पंजे होता है एक सौ चालीस, यानी कि फ्रेंड्स आपका राइट आंसर कितना हो जाएगा एक सौ चालीस। तो यहाँ पे हमने क्या किया, जो संख्याएं आपको ऊपर दी गई थी उनका पहले हमने स्क्वायर रूट निकाला। स्क्वायर रूट निकालने का मतलब क्या है, यह किस संख्या का स्क्वायर है, आपने बेटा उसका फाइंड आउट किया। फाइंड आउट करने के बाद में उन्हें आपस में आपने मल्टीप्लाई करा दिया, तो क्वेश्चन का आंसर राइट क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी एक सौ चालीस राइट आंसर हो जाएगा। आपको दिया सी एफ आई एल रेशो में ओ आर यू एक्स, इसके बाद में दिया बी ई एच के। नेक्स्ट वन क्या आएगा आपको इसके बारे में बताना है कि जी हाँ दोस्तों, नेक्स्ट वन यहाँ पर क्या होगा आपको इसके बारे में बताना है। तो सबसे पहले इनको लिख, लिखते हैं सी, सी के बाद में एफ, एफ के बाद में आई, आई के बाद में एल, रेशो में ओ, ओ के बाद में आर, आर के बाद में यू, यू के बाद में एक्स, आपका बेटा बी, बी के बाद में ई, ई के बाद में एच, एच के बाद में आपको क्या दिया है के दिया, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स करते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स सी, सी में आप तीन नंबर पर, एफ छह नंबर पर, आई आपका नौ नंबर पर, एल बारह नंबर पर, ओ पंद्रह नंबर पर आपका फ्रेंड्स इसके बाद में यहाँ पर है आर कितने पर हो गया अठारह नंबर पर, टी यू इक्कीस नंबर पर, एक्स आपका चौबीस नंबर पर, सभी की नंबरिंग कर ले। आपका बेटा तीन में तीन को प्लस किया छह, छह में तीन को प्लस किया नौ, नौ में तीन को प्लस किया बारह, बारह में तीन को प्लस किया पंद्रह, पंद्रह में तीन को प्लस किया अठारह, अठारह में तीन प्लस किया इक्कीस, इक्कीस में तीन प्लस किया चौबीस, मतलब कि सभी में कितना कितने का गैप है, तीन तीन का गैप है, यानी कि पिछली संख्या में जब हम तीन प्लस करते हैं तो अगली संख्या आपकी आ जाती है। सेम उसी प्रकार से यहाँ पर करेंगे, बी आपका दो नंबर पर, ई पांच नंबर पर, एच आठ पर, के आपका ग्यारह पर। आपका बेटा दो में तीन प्लस किया पाँच, पाँच में तीन प्लस किया आठ, आठ में तीन प्लस किया ग्यारह, ग्यारह में तीन प्लस किया आपका फ्रेंड्स चौदह, और चौदह पर आता है एन। चौदह में तीन प्लस करेंगे सत्रह, सत्रह पर आता है आपका क्यू, सत्रह में तीन प्लस किया बीस, बीस पर आता है आपका टी, और टी में तीन प्लस किया तेईस, तेईस पर आता है आपका डब्ल्यू। तो यहाँ पर फ्रेंड्स करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, N Q T W right answer हो जाएगा, option number C N Q T W right answer हो जाएगा। एसएससी के अंदर स्नातक बेस पे टायर वन के अंदर आपका दो हज़ार बारह में, एसएससी सीपीओ दो 2004 में टेन प्लस टू बेस पर 2011 और 2012 के अंदर पूछा गया क्वेश्चन है, तो आपका बेटा राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question में आपसे क्या पूछा गया है, यहाँ पर फ्रेंड्स आपको तीन आकृतियां दी गई हैं और ये क्या है आपकी आकृति की श्रृंखला है। इसके अंदर चौथी आकृति को आपने फाइंड आउट करके बताना है कि यहाँ पर चौथी आकृति मैं कौन सी लगाऊं कि मेरे क्वेश्चन का आंसर सही निकल के आए। तो आपने फ्रेंड्स यहाँ पर पहली चीज क्या देखी कि इनके अंदर आप लोगों को जो चीजें दिखाई दे रही ना, उन सभी चीजों को या तो नंबरिंग दे लीजिए या फिर ऐसी एक चीज कॉमन पकड़ लीजिए जो आपके बेटा दोनों के अंदर आपको मिल जाए। हमने पहले क्या किया, इस लाइनिंग को ही पकड़ा। ये लाइनिंग पहले आपकी यहाँ पर थी वन नंबर पर, फिर आपकी मिडल में आ गई, ठीक है ना, ये यहाँ पर मिडल में आ गई। सेम उसी प्रकार से ये फिगर आपका ऊपर है, अब कहाँ पर जाएगा बेटा, मिडल में जाएगा। तो इसके अंदर तो है ही नहीं, तो इसको तो सीधा हम काट सकते हैं। इसके अंदर भी आपका मिडल में नहीं है, इसको भी काट दीजिए, सीधा आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। इसी प्रकार से किसी भी आकृति को आपको दे दिया जाए, सीधा आपने सबसे पहले क्या करना है, एक आकृति को पकड़ना है, उसके ऊपर जो रूल लगने लग रहा है उस रूल को देखिए, और यहाँ पर फ्रेंड्स यदि फॉलो हो जाए तो आपका राइट आंसर हो जाएगा option number B. SSC stenographer 2010 के अंदर पूछा गया क्वेश्चन है। और इसी प्रकार के बेहतरीन कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए शाम को साढ़े नौ बजे, सुबह ग्यारह बजे reasoning की क्लास के लिए तैयार रहेंगे, कोई भी बच्चा क्लास को मिस ना करें। चलिए फ्रेंड्स बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। आपसे यहाँ पर दिया चार इंटू में पांच परसेंटेज तीन आपका आना चाहिए बेटा कितना, आठ हजार। इसके बाद में दो गुणा में आपका फ्रेंड्स तीन परसेंटेज दो आना चाहिए थर्टी सिक्स के बराबर, चार गुणा में तीन परसेंटेज आपका आना चाहिए तीन के बराबर। आपका बेटा परसेंटेज तीन किसके बराबर आएगा आपको इसके बारे में बताना है। यहाँ पर मुझे क्या दिखाई दिया, चार पांच आपका बेटा चार गुण यहाँ पर स्टार में पांच, आपका परसेंटेज में तीन और बराबर किसके होना चाहिए आठ हजार के, ठीक है ना, बराबर किसके होना चाहिए आठ हजार के। जब मैंने इस आठ हजार को देखा तो मेरे दिमाग में एक चीज आई कि बीस की पावर तीन कितनी होती है बेटा, आठ हजार होती है। बीस की पावर तीन कितनी होती है, आठ हजार होती है। और यहाँ पर मेरे को दिखाई दिया कि चार को जब मैं पांच से गुणा करती हूँ, चार पंजे बीस, और उसकी पावर यदि ये तीन चढ़ा दूं तो इन दोनों की इक्वल बराबर आ गई, मतलब कि चार पंजे बीस, बीस की क्यूब की तो आपकी बेटा कितनी होगी, आठ हजार होगी। इसी प्रकार से सेम अगले को देखिएगा, यहाँ पर दो गुणा में कितना दिया है तीन, और आपका फ्रेंड्स परसेंटेज में दो, दो तीन कितना हो गया छह, छह की पावर दो की तो आपका बेटा कितना बन गया छत्तीस, छह की पावर दो की तो कितना हो गया छत्तीस हो गया। आगे चलेगा चार, चार आपका बेटा स्टार में कितना हो गया तीन, परसेंटेज में आपको कितना दिया है तीन दिया है, चार को तीन से गुणा किया, चार तीन बारह, बारह की पावर तीन की तो आपका कितना हो गया सत्रह अट्ठाईस, कितना हो गया बेटा सत्रह अट्ठाईस हो गया। यानी कि फ्रेंड्स आपका option number B right answer हो जाए, क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सत्रह अट्ठाईस आपका राइट आंसर हो जाएगा। पहले में क्यूब हुई, सेकंड में आपका परसेंटेज के बाद स्क्वायर दिया, यहाँ पर दो दिया तो हमने स्क्वायर कर दिया, आपका परसेंटेज के बाद में तीसरे में तीन दिया तो हमने यहाँ पर तीन कर दिया पावर। अगले क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा, आपको फ्रेंड्स यहाँ पर क्या दी गई, आकृति दी गई है। इन आकृतियों के अंदर आपने एक रूल फॉलो किया गया, उस रूल को पहले समझना है, समझने के बाद में इस क्वेश्चन के अंदर आपको बताना है कि कौन सी फिगर है जो आपकी राइट हो जाएगी। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने देखा फर्स्ट को तो हम नहीं देखते, पहले सेकंड वाले को देखते हैं कि यहाँ पर बेटा ये आपकी किस साइड में थी, राइट हैंड साइड में थी, और अगली फिगर में ये आपकी किधर होगी, लेफ्ट हैंड साइड में। पहले ये आपकी राइट हैंड साइड में थी, दूसरे में आपकी लेफ्ट हैंड साइड में। सेम आपका बेटा क्या हुआ कि पहला और चौथे के ऊपर नियम लगा दिया और दूसरे और तीसरे के ऊपर आपका नियम लगा दिया। ये आपके बेटा किधर है, राइट हैंड साइड में, ये कहाँ पर जाएगी, लेफ्ट हैंड साइड में। इसमें लेफ्ट में नहीं गई, काट दीजिए। इसके अंदर दोनों साइड से लाइनिंग कर दी, ये भी काट दीजिए। इसके अंदर भी सेम ऐसा ही, इसको भी काट दीजिए। एक आंसर बच गया, कौन सा, ऑप्शन नंबर बी। आपका friends option number B right answer हो जाएगा, क्योंकि ये आपका लेफ्ट है, ये लेफ्ट आपका राइट में आएगा तो इधर पॉइंट हो गए और दो लाइनिंग हो जाएंगे, तो option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको क्या दिया, आपको दिया बेटा यहाँ पर पाँच, पाँच के बाद में तीन, तीन के बाद में छः, छः के बाद में तीन, अगले में दिया पाँच, क्वेश्चन मार्क में पाँच, पाँच, आपका बेटा पाँच, पाँच के बाद में दिया तीन, तीन के बाद में आठ, आठ के बाद में चार। आपको फ्रेंड्स यहाँ पर रिजल्ट कौन सा निकालना है, इस लाइन का निकालना है। रिजल्ट किस लाइन का निकालना है, जो आपकी सेकंड मैट्रिक्स की रो है उसका निकालना है। अब कैसे निकल सकता है वो देखो बेटा, यहाँ पर आप लोगों को नियम के हिसाब से देख रहे हैं तो कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन यदि मैं यहाँ पर ये करूं कि मैंने इस छह को देखा और तीन और पांच को देखा, यदि छह को बेटा मैं पांच में से तीन को घटवा दूं और उससे भाग दे दूं, क्या कर दूं, इस छह को यदि मैं डिवाइड करूं पांच में से तीन घटाकर, तो आपका बेटा छह बटे में कितना आ गया, दो आ गया, क्योंकि पांच में से तीन जाएगा दो बचेगा, और छह को जब दो से डिवाइड करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा। आगे चलेगा आपका फ्रेंड्स यहाँ पर पांच है, बटे में आपका पांच में से यहाँ पर फ्रेंड्स आपने कितना घटाया, आपका फ्रेंड्स यहाँ पर है कितना हो गया, ऊपर कितना आ गया, पांच आ गया, नीचे आपका फ्रेंड्स है ऊपर रिजल्ट भी कितना आना चाहिए, यहाँ पर फ्रेंड्स ये पांच हो गया। इसके बाद में आपकी अगली जो बात आई कि यहाँ पर फ्रेंड्स किन दोनों को माइनस किया, इस पांच को आपका पांच और तीन को माइनस किया था, है ना, ये रिजल्ट आया था, तो इसमें से आपने यहाँ से संख्या घटानी है, तो आपका बेटा पांच माइनस में एक्स और रिजल्ट भी किसके बराबर आना चाहिए, पांच के बराबर। रिजल्ट भी किसके बराबर आना चाहिए, आपका पांच के बराबर आना चाहिए, है ना। तो आपका फ्रेंड्स यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, इसको मैं इक्वल के इधर ले जाऊं, इसको इधर ले जाऊं, तो पांच से पांच कट गया। आपका बेटा पांच माइनस में एक्स बराबर किसके बच गया, एक के, क्योंकि ये आपका पांच किधर किसका है, मल्टीप्लाई का इक्वल के उधर जाएगा तो किसका हो जाएगा, डिवाइड का। तो आपका बेटा यहाँ पर पांच माइनस में एक्स बराबर कितना हो गया, एक, और यहाँ पर माइनस का इक्वल के इधर आएगा तो प्लस का हो गया। पांच माइनस में आपने फ्रेंड्स कितना किया, यहाँ पर एक किया, पांच माइनस में एक किया बराबर किसके, एक्स के, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा आपका, चार आ जाएगा। एक्स बराबर कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी चार राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी चार क्या हो जाएगा आपका बेटा, राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद में अगले ये वाली सीरीज आप देखना चाहें तो इसको भी देख लीजिए। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर आठ बटे में नीचे कितना हो गया आपका बेटा पांच, ठीक है ना, आपका यहाँ पर कितना हो गया, तीन आना चाहिए। अब इसके अंदर क्या करना है, सेम आपको बेटा पांच और तीन को घटा दीजिए, पांच और तीन को घटाया बचा दो, आठ बटे में आपने दो किया तो कितना आ गया चार, और यहाँ पर भी कितना दिया चार दिया है, तो ऑप्शन नंबर आपका फ्रेंड्स क्या हो जाएगा, यहाँ पर चार राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको दिया जेड बी, यहाँ पर जेड ए वाई बी, आपका फ्रेंड्स क्या दिया है, जेड ए रेशो में वाई बी प्रपोर्शन में एक्स सी रेशो में कितना आएगा, आपका जेड ए रेशो में वाई बी प्रपोर्शन में एक्स सी रेशो में कितना आएगा, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जिस प्रकार से आप जानते हैं जेड का अपोजिट क्या होता है, ए होता है, वाई का अपोजिट बी होता है, एक्स का अपोजिट सी होता है, तो डब्ल्यू का अपोजिट क्या होता है, डी होता है। तो यानी कि फ्रेंड्स आपका option number D right answer हो जाएगा। हायर सेकेंडरी बेस पर टेन प्लस टू में दो हज़ार ग्यारह के अंदर पूछा गया क्वेश्चन है आपका। फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन क्या दिया यहाँ पर है, आपको क्या दिया, ए जेड बी वाई रेशो में D W E V H S I R, आपको फ्रेंड्स बताना है कि नेक्स्ट वन क्या आएगा। यहाँ पर देखिएगा ए का अपोजिट क्या हो गया बेटा, जेड हो गया, बी का अपोजिट क्या हो गया, वाई हो गया रेशो में, डी का अपोजिट डब्ल्यू हो गया, ई का अपोजिट वी। अब यहाँ पर है बीच में जो संख्या आपकी एक कम है, मतलब बी, बी आपका दो नंबर पर आता है, डी आपका चार नंबर पर होता है, मतलब कि प्लस दो हुआ है ना, यहाँ पर क्या हुआ प्लस दो हुआ। सेम उसी प्रकार से आपका बेटा एच यहाँ पर आठ नंबर पर, एच का उल्टा एस हो गया, आई का उल्टा आर हो गया, आपका नौ, नौ में दो प्लस किया तो अब कितना हो गया बेटा ग्यारह, ग्यारह पर क्या आता है काला पानी और आपका एल ओ, इसके अंदर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number C right answer हो जाएगा। सभी बच्चे देख लीजिएगा, ठीक है ना। यहाँ पर फ्रेंड्स क्या किया है, आपकी जो रेशो और प्रपोर्शन के अंदर दो चीजें रेशो में दी गई हैं, उनके अंदर आप लोगों का फ्रेंड्स क्या किया, प्लस दो का गैप किया और उसके बाद में नेक्स्ट है उनका अपोजिट किया गया, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी राइट आंसर हो जाएगा। स्नातक बेस पर दो हज़ार एक के अंदर पूछा गया क्वेश्चन है, स्टेनोग्राफर के अंदर दो हज़ार दस के अंदर पूछा गया क्वेश्चन है। और जो भी फ्रेंड्स आज सेशन में पहली बार आए, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चार पैंतालीस पर सभी बच्चे करंट अफेयर की क्लास के लिए, आपके बेटा यहाँ पर शाम को सात चालीस पर लूसेंट जीके की क्लास के लिए, सुबह ग्यारह बजे शाम को साढ़े नौ बजे, सुबह ग्यारह बजे शाम को साढ़े नौ बजे reasoning की क्लास के लिए तैयार रहेंगे। कोई भी बच्चा क्लास को मिस ना करे, वक्त पर क्लास में पहुंचे, क्लास को पूरा अटेंड करें ताकि फ्रेंड्स आप अपनी तैयारी को बेहतर कर सकें। और जिस भी क्वेश्चन में आपको कोई प्रॉब्लम रहती है तो उसके बारे में बेटा आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख दिया करें या फिर कॉपी पेन लेके बैठे, उसको अपने आप से भी निकाल के यहाँ पर निकालें, उसको छोड़ना नहीं है बल्कि उसको आपने क्लियर करना है। आपका बेटा अगला क्वेश्चन क्या दिया कि ए बटे यहाँ पर एम बटे में ए सी रेशो में एन बटे में ए डी प्रपोर्शन में ओ बटे में ए, आपका नेक्स्ट क्या आएगा, तो एम, एम के बाद में एन, एन के बाद में ओ, ओ के बाद में क्या आएगा, पी आएगा, ठीक है ना, एक एक प्लस हो रहा है, एम एम एन के एम एन ओ पी हो गया, ठीक है। ए आपका यहाँ पर ए है, ए है, ए है, तो यहाँ पर भी क्या आएगा, ए आएगा। सी डी ई अब क्या आ जाएगा, एफ आ जाएगा, तो पी बटे ए एफ राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, ठीक है ना, पी बटे ए एफ राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। स्नातक बेस पर दो हज़ार दस के अंदर पूछा गया क्वेश्चन है आपका फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट में आपको बेटा क्या दिया, ए एफ के पी, रेशियो में आपका यहाँ पर बेटा क्या दे दिया, जेड ए यू पी के। आपका नेक्स्ट वन दे दिया बी जी एल यू। आपको बताना है कि इसके अंदर रेशियो में क्या आएगा, आपको इसके बारे में बताना है। तो देखिएगा आपका बेटा A F K P Z U P K कैसे होगा, ए का उल्टा क्या होता है जेड, दोनों का जोड़ 26, एफ का उल्टा होता है यू, दोनों का जोड़ 27, सॉरी आपका ए और जेड का जोड़ 27, एफ और यू का जोड़ भी 27, काला पानी के और पी का जोड़ भी 27 और पी और के का जोड़ भी कितना हो गया 27। यानी कि फ्रेंड्स ये आपस में क्या है, एक दूसरे के अपोजिट है। अब यहाँ पर सेकंड वन है आपका बी जी एल और क्यू। बी का अपोजिट क्या होता है आपका यहाँ पर है वाई होता है। इसके बाद में जी का अपोजिट क्या होता है, जी का अपोजिट आपका जीटी रोड होता है, एल का अपोजिट ओ होता है, क्यू का यहाँ पर जयपुर क्वीन आपका जे हो जाएगा। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा वाई टी ओ जी, यानी कि option number D right answer हो जाएगा। एसएससी सीपीओ 2003 में, स्नातक बेस पर 2002 में, 10+2 बेस पर 2010 और 2011 के अंदर पूछा गया क्वेश्चन है, option number D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको दिया बेटा 84 12 14, नेक्स्ट में दिया 81 9 और 18, आपका अठासी ग्यारह क्वेश्चन मार्क। आपको फ्रेंड्स बताना है कि इस क्वेश्चन मार्क की जगह पर क्या आएगा। तो देखिएगा यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, पहले इन दोनों के ऊपर रूल लगाएंगे और उससे जो रूल निकल के आएगा फ्रेंड्स उसको फिर यहाँ पर इंप्लीमेंट करेंगे, ठीक है ना। पहले आप क्या करेंगे, इस साइड से रूल लगाएंगे, क्योंकि वैसे तो ये बेटा हो सकता है कि 12 सत्ते चौरासी चौदह छिके चौरासी, लेकिन यहाँ पर आगे वो रूल आपका नहीं फॉलो हो रहा है। तो मैंने यहाँ पर क्या किया, मैंने यहाँ पर पहले 84 को 12 से डिवाइड किया, 84 को 12 से डिवाइड किया तो मेरे पास कितना आया, 7 आया। कितना आया, 7 आया। इस 7 को बेटा मैंने 2 से गुणा किया, 7 दूनी कितना हो गया आपका, 14 हो गया। 7 दूनी कितना हो गया, 14 हो गया। आगे चलेगा यहाँ पर फ्रेंड्स नेक्स्ट वन में 81 को जब आपने 9 से डिवाइड किया तो यहाँ पर कितना आ गया, 9 आ गया। और 9 को जब 2 से गुणा किया, 9 दूनी कितना हो गया, 18, क्योंकि आपका फ्रेंड्स जो रिजल्ट आ रहा है उसको हम 2 से गुणा कर रहे हैं, रिजल्ट आ रहा है उसको क्या कर रहे हैं, 2 से गुणा कर रहे हैं। तो आपका फ्रेंड्स 81 को 9 से डिवाइड किया 9 आया, 9 को 2 से गुणा किया तो आपका 18 हो गया। आगे चलेगा, 88 को जब आपने 11 से डिवाइड किया तो आपके पास कितना आ गया, 8 आ गया। 8 को 2 से गुणा किया तो 8 दूनी कितना हो गया, 16। 8 दूनी कितना हो गया, 16, और 16 ही आप फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर कर देंगे। ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी 16 करेक्ट आंसर हो जाएगा। सभी बच्चे देख लीजिएगा, स्नातक बेस पर आपका 2013 के अंदर पूछा गया क्वेश्चन है, option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट में आपको दिया बेटा room, R double O M room. आपका रूम को क्या लिखा गया है यहाँ पर है, इसको लिखा गया है क्यू।
एन ए, एन ए और एल। रेशो में आपको दिया बेटा, प्रपोर्शन में रेंट, रेंट को आप क्या लिख सकते हैं इसके बारे में आपसे पूछे। आर आपका कितने पर आता है 18 नंबर पर, ओ कितने पर आता है फ्रेंड्स यहाँ पर 15 नंबर पर, ओ 15 नंबर पर, एम 13 नंबर पर। 18 में से एक गया 17, 17 पर आपका क्या हुआ आता है, 15 में से एक गया 14, 14 पर एन आता है, 15 में से एक गया 14, 14 पर एन आता है, एल पर आपका बेटा 12 नंबर पर, मतलब सभी में कितना हुआ minus one minus one minus one हुआ, ठीक है ना, सभी में क्या हुआ आपका माइनस वन हुआ। इसके बाद में फ्रेंड्स आर आपका 18 पर, ई 5 पर, एन ए 14 पर, टी 20 पर। यहाँ पर फ्रेंड्स 18 में से एक गया 17, 17 पर क्यों, 5 में से एक गया तो आपका 4, 4 पर डी, 14 में से एक गया 13 पर एम, 20 में से एक गया 19, 19 पर एस। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर फ्रेंड्स क्यू डी एम एस यानी कि option number Q D M S यानी कि ऑप्शन नंबर 1 आपका राइट आंसर हो जाए। क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1 आपका राइट आंसर हो जाएगा। सभी बच्चे देख लीजिएगा। तो फ्रेंड्स ये था आज का सेशन, कैसा लगा आपको सेशन फटाफट से कमेंट कर दीजिए। जो भी फ्रेंड्स आज सेशन में पहली बार आए, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि फ्रेंड्स आपको वक्त पर सभी क्लासेस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। यहाँ पर सभी बच्चे बेटा 4:45 पर करंट अफेयर की क्लास के लिए, 11 बजे रहेगी आपकी reasoning की क्लास, शाम को 9:30 बजे reasoning की क्लास, सुबह आपके बेटा शाम को 7:40 पर रहेगी लूसेंट GK की क्लास। सभी बच्चे टाइम पर क्लास में पहुंचे, क्लास को पूरा अटेंड करें। और इसके साथ ही आपका व्हाट्सअप नंबर रहेगा पिचानवे अठारह पंद्रह चौदह चौदह मेरा व्हाट्सअप नंबर है। जिन भी फ्रेंड्स ने अपना नंबर व्हाट्सअप में ऐड नहीं कराए, आप फ्रेंड्स अपना नंबर व्हाट्सअप में ऐड करा लेंगे ताकि व्हाट्सअप के माध्यम से भी आपको सभी क्लासेस का नोटिफिकेशन दिया जा सके। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अगले बेहतरीन सेशन के साथ। जो भी डाउट, जो भी समस्या आपकी रहती है तो उसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलें, ताकि फ्रेंड्स आपकी सभी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन किया जा सके। हमारी एक कोशिश है कि आपको वो कंटेंट प्रोवाइड करवाया जाए जो आपके एग्जाम के लिए ज़रूरी है, और साथ ही फ्रेंड्स आप लोगों को उस मेथड से समझाया जाए कि आप लोग यहाँ पर हर चीज़ को बिल्कुल यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप समझ सकें। तो इसी मुहिम के अंदर आप लोग चैनल के साथ बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कर लें। यदि ये सेशन अच्छा लगा लाइक और शेयर करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।